तो चलिए तिल के लड्डू बनाने के बाद अब murmure ke laddu kaise भूल सकते हैं, जो होते हैं सबके फेवरेट और सर्दी में या त्योहारों पे, लाइक स्पेशली लोहड़ी के त्यौहार पे ये हम कैसे भूल सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। कप की मेजरमेंट ले रही हूँ। अगर तो आपके जो मुरमुरे हैं वो हार्ड हैं तो ठीक है, नहीं तो मतलब क्रंची होने चाहिए बिल्कुल मुरमुरे। ये तीन कप का मेजरमेंट ले रही हूँ। लगभग 75 ग्राम्स हैं हमारे मुरमुरे, जिसको हम क्रंची होने तक रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट करना है, कोई घी तेल कुछ ऐड नहीं करना है। ये देखिए बिल्कुल क्रिस्पी होने तक, अभी क्रिस्पी नहीं हुए हैं, अभी मैं और रोस्ट करूँगी इसको। तो बस क्रिस्पी होने तक करिए रोस्ट। अगर पहले ही बहुत क्रिस्पी हैं, अगर अभी पैकेट जैसे खोला है तो बस ठीक है, नहीं तो इसको क्रिस्पी होने तक करेंगे रोस्ट। और आपने क्या मेरी गुड़ तिल के लड्डू की वीडियो देख ली है और हमारी पीनट चिक्की की, आप जो मर्ज़ी रेसिपीज़ देख लीजिए, सिर्फ 10 से 15 मिनट में बनने वाली रेसिपीज़ हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो लड्डू हमने बनाए थे वो सिर्फ 5 मिनट में बने थे और चिक्की भी 10-15 मिनट में बन जाती है। वो रोस्ट हो गए हैं, परात में निकाल दिए एक बड़े बर्तन में, और ताकि जल ना जाए, अगर गरम कढ़ाई में पड़े रहेंगे ना जल जाएँगे। तो ये है हमारा एक चम्मच घी और एक कप गुड़ का, लगभग जो वेट में है 240 ग्राम्स या 250 ग्राम्स भी आप डाल सकते हो गुड़। तो गुड़ में बना रहे हैं हम ये मुरमुरे की के लड्डू। तो देखिए फटाफट से हो जाता है ये, कुछ नहीं है, कोई पानी ऐड नहीं करना है, चाशनी नहीं बनानी है हमने। ये सिर्फ घी डाला है और डाला है गुड़, मैंने काट के डाला है बारीक। तो आप ग्रेट करके भी गुड़ को डाल सकते हैं या बेलन वगैरह से जैसे कूट के डालते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो बस घी हमारा हो जाए मेल्ट, मैं बताती हूँ कब डालने हैं आपको मुरमुरे। देखिए मैं आपको दो सिम्टम्स इसके बताती हूँ। गुड़ हमारा देखिए पक रहा है, अब ये फोमी होने लग गया, ऊपर से फोम टाइप आ गई है, बस चेक कर लीजिए। अब इसका एक सॉफ्ट सा गोला बनना चाहिए, बस कुछ नहीं करना है, सिंपल एक फोम को देखना है, गोला बनना चाहिए। गैस करिए बंद। मैंने सौंफ डाली है थोड़ी सी बीच में, शायद मैं कहीं बताना भूल गई हूँ कि सौंफ के कुछ दाने मैंने गुड़ में डाल दिए थे मेल्ट होते टाइम। वो आपके लिए ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं तो इट्स टोटली ऑप्शनल। तो यहाँ फटाफट से कर लिया मिक्स, बहुत जल्दबाजी मत कीजिए, हमने गैस कर रखा है बंद। ये लोहे की कढ़ाई है ना, इसलिए बहुत गर्म पड़ा है। तो यहाँ हाथ जल रहे हैं, पानी हाथ लगाया, दोनों हाथों पे पानी मला, और ये लीजिए आपके गोले हैं तैयार। सौंफ के दाने अंदर हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे। तो बस इस तरह से सारे तिल जो murmure ke laddu हैं वो बना लीजिए और सर्व करिए मज़े से। तो ये देखिए तैयार हैं, आप देखिए कितने मज़ेदार बने हैं ना, कलर देखिए कितना यमी सी लुक दे रहा है। तो बताइएगा मुझे आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, क्या आपने ये फटाफट से बना लिए? 5 मिनट में बनने वाली रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you so much, stay blessed.